Welcome to Dream KBC GK. दोस्तों एक बार फिर से स्वागत है आपका Dream KBC GK channel में। दोस्तों आज इस वीडियो के अंदर अलंकार से संबंधित सामान्य हिंदी व्याकरण के 25 अति महत्वपूर्ण क्वेश्चन लेके आया हूँ। हमारा यह वीडियो आपको अच्छा लगता है, नॉलेजेबल लगता है, आपकी स्टडी में हेल्पफुल लगता है तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। और अभी तक आपने हमारा यह channel Dream KBC GK channel subscribe नहीं किया है, आप हमारे चैनल पे नए हो तो दोस्तों आपको नम्र विनती रहेगी, आप नीचे रहे रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबा दीजिए और बाजू में रहे बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि आपको हमारे आने वाले ऐसे ही फुल्ली नॉलेजेबल वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। तो वीडियो अंत तक देखिए, अच्छा लगे तो लाइक जरूर करना। क्वेश्चन नंबर 126 और इस वीडियो का पहला क्वेश्चन है, तरनी तनुजा तट तमाल तरुवर छाए। तरनी तनुजा तट तमाल तरुवर छाए में प्रस्तुत पंक्ति में कौन सा अलंकार है? यहाँ पे चार ऑप्शन दिए गए हैं, अगर आपको पता हो तो इस क्वेश्चन का आंसर आप कमेंट भी कर सकते हो और अपना नॉलेज भी चेक कर सकते हो। तो इसका आंसर है ऑप्शन ए अनुप्रास। तरनी तनुजा तट तमाल तरुवर छाए में अनुप्रास अलंकार है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे, भारत के सम भारत है में कौन सा अलंकार है? भारत के सम भारत है में कौन सा अलंकार है? तो इसका आंसर है ऑप्शन बी अनन्वयी अलंकार है, भारत के सम भारत है में। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे, जहां उपमेय में अनेक उपमानों की शंका होती है यहाँ कौन सा अलंकार होता है? जहाँ उपमेय में अनेक उपमानों की शंका होती है यहाँ कौन सा अलंकार होता है? यहाँ पे चार ऑप्शन दिए गए हैं, अगर आपको पता हो तो इस क्वेश्चन का आंसर आप कमेंट भी कर सकते हो और अपना नॉलेज भी चेक कर सकते हो। तो इसका आंसर है ऑप्शन डी संदेह। जहाँ उपमेय में अनेक उपमानों की शंका होती है वो संदेह अलंकार होता है। नेक्स्ट, जहाँ बिना कारण के कार्य का होना पाया जाए यहाँ कौन सा अलंकार होता है? जहाँ बिना कारण के कार्य का होना पाया जाए यहाँ कौन सा अलंकार होता है? तो इसका आंसर है ऑप्शन सी विभावना अलंकार होता है, जहाँ बिना कारण के कार्य का होना पाया जाए। नेक्स्ट, कुंदु इंदु संदेह, कुंदु इंदु संदेह उमा रमण वरुण अमन में कौन सा अलंकार है?
सोचिए इसका आंसर। तो इस क्वेश्चन का उत्तर है ऑप्शन बी उपमा अलंकार है। कुंदु इंदु सन देह, उमा रमन वरुण अमन। नेक्स्ट, ध्वनिमयी कर के गिरी कंदरा, कलित कानन केली निकुंज को, प्रस्तुत पंक्तियों में कौन सा अलंकार है? तो इसका आंसर है ऑप्शन बी वृत्त्यनुप्रास। वृत्त्यनुप्रास है ध्वनिमयी कर के गिरी कंदरा, कलित कानन केली निकुंज को में। नेक्स्ट, रहीमन जो गति दीप की, कुल कपूत गति सोय, बारे उजियारे लगे बढ़े अंधेरो होय। रहीमन जो गति दीप की, कुल कपूत गति सोय, बारे उजियारो लगे बढ़े अंधेरो होय। प्रस्तुत पंक्तियों में कौन सा अलंकार है? तो इसका आंसर है ऑप्शन डी श्लेष अलंकार है। नेक्स्ट, पट पीत मानहु तड़ित रुचि, पट पीत मानहु तड़ित रुचि, सूची नौमी जनक सुतावर में कौन सा अलंकार है? पट पीत मानहु तड़ित रुचि, सूची नौमी जनक सुतावर में कौन सा अलंकार है? तो इसका आंसर है ऑप्शन है उपमा अलंकार है। नेक्स्ट, संदेशनी, संदेशनी मधुबन कूप भरे में कौन सा अलंकार है? तो इसका आंसर है ऑप्शन डी अतिशयोक्ति अलंकार है। संदेशनी मधुबन कूप भरे में। नेक्स्ट, कबीरा सोई पीर है, जे जाने पर पीर, जे पर पीर न जाने सो काफिर बेपीर। प्रस्तुत पंक्तियों में कौन सा अलंकार है? कबीरा सोई पीर है, जो जाने पर पीर, जो पर पीर न जानिए सो काफिर बेपीर। तो इसका आंसर है ऑप्शन है यमक अलंकार है। नेक्स्ट, नहीं पराग नहीं मधुर मधु, नहीं विकास इही काल, अली कली ही सो बाधियो आगे कौन हवाल। नहीं पराग नहीं मधुर मधु, नहीं विकास नहीं इही काल, अली कली ही सो बाधियो विधियो आगे कौन हवाल। प्रस्तुत पंक्तियों में कौन सा अलंकार है? तो इसका आंसर है ऑप्शन सी अन्योक्ति अलंकार है। नेक्स्ट, अति मलिन वृषभानु कुमारी, अधोमुख रहित उरद नहीं चितवन, ज्यो गत हारे थकित जुआरी, छूटे चिहुर बदन कुम्ही लानो, ज्यो नलिनी हिमकर की मारी। अति मलिन वृषभानु कुमारी, अधोमुख रहित उरद नहीं चितवन, ज्यो गत हारे थकित जुआरी, छूटे चिटूर चिहुर बदन कुम्ही लानो, ज्यो नालिनी हिमकर की मारी प्रस्तुत पंक्तियों में कौन सा अलंकार है? अगर आपको पता हो तो इसका आंसर आप कमेंट भी कर सकते हो। तो इसका आंसर है ऑप्शन डी उपमा अलंकार है। नेक्स्ट, अब अली रही गुलाब में अपत कटीली डार में कौन सा अलंकार है? अब अली रही गुलाब में अपत कटीली डार में कौन सा अलंकार है? तो इसका आंसर है ऑप्शन सी अन्योक्ति अलंकार है। नेक्स्ट, तीन बेर खाती थी वे तीन बेर खाती है में कौन सा अलंकार है? तो इसका आंसर है ऑप्शन सी यमक अलंकार है। नेक्स्ट, नवल सुंदर श्याम शरीर में कौन सा अलंकार है? नवल सुंदर श्याम शरीर प्रस्तुत पंक्ति में कौन सा अलंकार है? तो इसका आंसर है ऑप्शन ए उल्लेख अलंकार है। नेक्स्ट, कनक कनक ते सौ गुनी मादकता अधिकाय या खाए बोराए जग वा पाए बोराए प्रस्तुत पंक्तियों में कौन सा अलंकार है? कनक कनक सौ गुनी मादकता अधिकाय या खाए बोराए जग वा पाए बोराए प्रस्तुत पंक्तियों में कौन सा अलंकार है? तो इसका आंसर है ऑप्शन बी यमक अलंकार है। नेक्स्ट, चरण कमल बंदो हरिराय में कौन सा अलंकार है? चरण कमल बंदो हरिराय में कौन सा अलंकार है? तो इसका आंसर है ऑप्शन सी रूपक अलंकार है। नेक्स्ट, बड़े न हुजे गुणन बिनु विरद बड़ाई पाए कहत धतुरे सो कनक गहनो गढ़ो न जाए। बड़े न हुजे गुणन बिदु विरद बड़ाई पाए कहत धतुरे सो कनक गहनो बड़ो गढ़ो न जाए प्रस्तुत पंक्तियों में कौन सा अलंकार है? तो इसका आंसर है ऑप्शन सी अर्था अर्थांतर न्यास अलंकार है। ऑप्शन सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट, चरर मरर खुल गए अरर रव स्फुटो चरर मरर खुल गए अरर रव स्फुटो में कौन सा अलंकार है? तो इसका आंसर है ऑप्शन है अनुप्रास अलंकार है। यहाँ पे ऑप्शन ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट, कपुत पूत कपुत तो क्यों धन संचय, पूत कपुत तो क्यों धन संचय, पूत सपुत तो क्यों धन संचय प्रस्तुत पंक्तियों में कौन सा अलंकार है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अगर आपको पता हो तो इसका आंसर आप कमेंट भी कर सकते हो। तो इसका आंसर है ऑप्शन बी लाटानुप्रास है। पूत कपुत तो क्यों धन संचय, पूत सपुत तो क्यों धन संचय। नेक्स्ट, चरण कमल बंदो हरिराय, चरण कमल बंदो हरिराय में कौन सा अलंकार है? यहाँ पे चार ऑप्शन दिए गए हैं, अगर आपको पता हो तो इसका आंसर आप कमेंट भी कर सकते हो और अपना नॉलेज भी चेक कर सकते हो। तो इसका आंसर है ऑप्शन सी रूपक अलंकार है, चरण कमल बंदो हरिराय में।
नेक्स्ट, बड़े न हुजे गुणन बिनु विरद बड़ाई पाए, कहत धतुरे सो कनक गहनो गढ़ो न जाए। प्रस्तुत पंक्तियों में कौन सा अलंकार है? तो इसका आंसर है ऑप्शन सी अर्थांतर न्यास अलंकार है। ऑप्शन सी सही हो जाएगा यहाँ पे। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा शब्दालंकार नहीं है? यहाँ पे ऑप्शन सी उपमा सही हो जाएगा, उपमा शब्दालंकार नहीं है। नेक्स्ट, किस पंक्ति में अपह्यति अलंकार है? यहाँ पे किस पंक्ति में अपहयति अलंकार है? तो इसका आंसर है ऑप्शन डी यह चित्र नहीं मुख है में अपहयत अलंकार है, हयति। क्वेश्चन नंबर 150, जहाँ उपमेय का निषेध करने उपमान का आरोप किया जाता है वहाँ होता है। जहाँ उपमेय का निषेध करने उपमान का आरोप किया जाता है वहाँ कौन सा अलंकार होता है? तो इसका आंसर है ऑप्शन डी उपमा अलंकार होता है। नेक्स्ट, बिनु पद चलई सुनई बिनु काना, कर बिनु करम करई विधि नाना। बिनु पद चलई सुनई बिनु काना, कर बिनु करम करई विधि नाना। इस चौपाई में अलंकार है, कौन सा अलंकार है? तो इसका आंसर है ऑप्शन बी विभावना अलंकार है। दोस्तों यहाँ पे यह वीडियो समाप्त होता है। हमारा यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो, नॉलेजेबल लगा हो, आपकी स्टडी में हेल्पफुल लगा हो तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। और अभी तक आपने हमारा यह channel dream KBC GK channel subscribe नहीं किया है, आप हमारे चैनल पे नए हो तो दोस्तों आपको नंबर मिलती रहेगी। आप नीचे रहे रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबा दीजिए और बाजू में रहे बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि आपको हमारे आने वाले ऐसे ही फुल्ली नॉलेजेबल वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिए और हमें सपोर्ट कीजिए। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।